Hello my dear students and parents, welcome to AKG Tutorials and I welcome you in my new video related to mensurations के फॉर्मूले। हम मेंसुरेशन के फॉर्मूले ब्रीफ में कर रहे हैं और समझने की कोशिश करेंगे फॉर्मूलेज को, और आई होप ये वीडियो आप लोगों के लिए बेनिफिशियल रहेगी। तो सबसे पहले देख लेते हैं, अ, ये वाली फिगर्स, अ, और जैसे जो शेप्स होती हैं उसके हम वन बाय वन फॉर्मूलेज करेंगे। रेक्टेंगल का क्या फॉर्मूला होता है? रेक्टेंगल का वॉल्यूम नहीं होता है, एरिया से स्टार्ट होता है, एरिया एंड पैरामीटर। ठीक है, एरिया क्या होता है कि जैसे कि ये जो फिगर है ये रेक्टेंगल है, लेंथ, लेंथ और ब्रेथ है, मतलब लेंथ बड़ी है ब्रेथ छोटी है, या आपका, अ, मतलब ब्रेथ बड़ी हो सकती है लेंथ छोटी हो सकती है। ठीक है, इक्वल साइड्स नहीं होती हैं, opposite sides are equal in rectangle. तो ये जो अंदर का पोर्शन होता है ये हमारा होता है एरिया। ठीक है, और ये जो फोर साइड्स हैं ए बी सी डी, ये एक रेक्टेंगल का नाम है ए बी सी डी। तो A B plus B C plus C D plus D A comes to the perimeter. तो रेक्टेंगल का एरिया का फॉर्मूला होगा लेंथ इंटू ब्रेथ। सपोज अगर हमें यहाँ पे, अ, फाइव, अ, ये दे रखी है आपको फाइव सेंटीमीटर लेंथ दे रखी है एंड ब्रेथ आपको दे रखी है एट सेंटीमीटर, तो हमारा फॉर्मूला हो जाएगा five into eight comes to forty centimetre square. Area denote किससे होता है? जो यूनिट होगी वो एंड में या तो सेंटीमीटर स्क्वायर होगा, सेंटीमीटर स्क्वायर होगा, जो भी दे रखा होगा क्वेश्चन में उसमें स्क्वायर लग जाता है एरिया में। ठीक है, क्लियर है। पैरामीटर का फॉर्मूला होता है, मैंने जो बताया ऑल साइड्स का सम। तो जब हम ऑल साइड्स का सम करेंगे तो हमें इन शॉर्ट ये मिलेगा two bracket L plus B, और आप कर सकते हो L plus B plus L plus B, तो आपका यही फॉर्मूला बनेगा two bracket L plus B. ठीक है, क्लियर पैरामीटर में। और पैरामीटर की यूनिट सिर्फ मीटर या सेंटीमीटर रहेगी, इसमें हम कोई स्क्वायर नहीं लगाएँगे। क्लियर बच्चों? अब स्क्वायर का फॉर्मूला देख लेते हैं। स्क्वायर में होती है ऑल साइड्स आर इक्वल। ठीक है, इसका भी नाम हम ए बी सी डी दे देते हैं। छोटी सी फिगर बना रखी है बिकॉज ये ज़्यादा मैं इसमें आपको डिटेल में नहीं समझा रही हूँ, जस्ट अ ब्रीफ आपको दे रही हूँ बिकॉज अभी जो नेक्स्ट वीडियो आने वाली है वो उस वीडियो में, अ, ये वाले फॉर्मूलेज की काफ़ी योगदान रहेगा। तो एरिया का फॉर्मूला हो गया साइड इन सूट साइड, और इसकी भी मीटर स्क्वायर या सेंटीमीटर स्क्वायर से डिनोट करेंगे जो भी यूनिट आपकी क्वेश्चन में दे रखी होगी। एंड इसका फॉर्मूला होगा फोर इंटू साइड या sum of all the four sides, इसमें ऑल साइड्स आर इक्वल रहती हैं। अब देख लेते हैं नेक्स्ट ट्रायंगल का फॉर्मूला। ट्रायंगल का फॉर्मूला क्या होता है? Half into base into height, और एक फॉर्मूला होता है under root Side, side one S minus A, S minus B, S minus C, ठीक है, और A plus B plus C आपका पैरामीटर हो गया ऑल साइड्स का सम अप, ठीक है। क्लियर हो गया बच्चों? Any doubt? तो बच्चों जो ये सेकंड फॉर्मूला है वो है जो under root S bracket S minus A, S minus B, S minus C, ये जो फॉर्मूला आया है ये है एरिया बाय हीरोन्स फॉर्मूला, ठीक है। इसमें एस कैसे निकलेगा? एस निकलेगा A plus B plus C divided by two, ठीक है। क्लियर हो गया? ये आपको आगे आप जब क्वेश्चंस करोगे तो उस बेसिस पे भी आपको इस टाइप का फॉर्मूला भी यूज हो सकता है, ठीक है। अब नेक्स्ट चल लेते हैं, मतलब ये फॉर्मूला कहाँ यूज होगा जब आपको यहाँ एच की वैल्यू नहीं दे रखी होगी। अब ट्रायंगल में हम और डिटेल में भी जा सकते हैं क्योंकि ट्रायंगल भी आपके तीन तरीके के होते हैं। एक इक्विलेटरल ट्रायंगल होता है जिसमें ऑल साइड्स इक्वल होती है, एक होता है आपका आइसोलेस ट्रायंगल जिसमें टू साइड्स इक्वल होती हैं, और आपका एक होता है स्केलिंग जिसमें कोई साइड्स इक्वल नहीं होती है। तो अभी हम डिटेल में नहीं जा रहे हैं, एक ओवरव्यू ले रहे हैं ट्रायंगल का। एरिया क्या होगा, half into base into height and perimeter होगा sum of the three side A plus B plus C. Clear है बच्चों? नेक्स्ट फॉर्मूले की तरफ बढ़ते हैं, पैरेललोग्राम। पैरेललोग्राम की कुछ फिगर इस तरीके की होती है, अपोजिट साइड्स आर पैरेलल रहती हैं इसकी and equal, A A B B and इसमें हाइट भी दे रखी होती है। तो इसका फॉर्मूला होता है एरिया का ए मल्टीप्लाई बाय एच, ठीक है। और वही पैरामीटर का फॉर्मूला वही होता है जो आपका रेक्टेंगल का फॉर्मूला होता है, ठीक है। नेक्स्ट बढ़ते हैं रोम्बस की तरफ। रोम्बस में आपको जो फॉर्मूला दे रखा होगा डायगोनल वन एंड डायगोनल टू जहाँ पे दे रखा होगा वहां आपका फॉर्मूला बन जाएगा half into diagonal one multiply by diagonal two, वो आपका हो जाएगा एरिया, ठीक है। और पैरामीटर वही फॉर्मूला हो जाएगा ऑल साइज का सम, तो यानी कि स्क्वायर का फॉर्मूला एंड रेक्टेंगल का जो पैरामीटर है वो दोनों सेम रहते हैं। क्लियर? Any doubt? Trapezium के लिए तरफ चल लेते हैं। ट्रेपीजियम की फिगर कुछ इस तरीके की होती है जिसमें आपका ये ए है और ये ऊपर वाला ये ए है और ये एच है। इसका जो होगा आपका ये हमने उल्टा लिख दिया है, ये ये है और ये ये है, ठीक है, सॉरी फॉर द मिस्टेक। आपका जो एरिया रहेगा वो होगा हाफ इंटू हाइट ब्रैकेट में A plus B, A plus B, A और बी ये सम ऑफ पैरेलल साइड है, ए प्लस बी, ये आपका फॉर्मूला हो गया half into H bracket A plus B. और आपका पैरामीटर रहेगा sum of the four sides, जो भी आपको साइज दे रखी होंगी उसका सम अप कर देंगे तो आपका पैरामीटर ऑफ ट्रेपीजियम आ जाएगा, ठीक है। क्लियर है?
नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ लेते हैं। Next formula list, next formula list में हम तीन फिगर्स ले रहे हैं, चार फिगर्स ले रहे हैं, cube, cuboid, cylinder and cone, ठीक है। उसमें वॉल इसमें आ जाती है, क्योंकि ये थ्री डी फिगर्स हैं हमारी, इसमें आ जाती है हमारी वॉल्यूम, ठीक है। वॉल्यूम हो जाएगा ए क्यूब, यानी कि A plus A, A multiply multiply A, ठीक है। और इसकी जो यूनिट डिनोट होगी मीटर क्यूब या सेंटीमीटर क्यूब से होगी, मीटर क्यूब या सेंटीमीटर क्यूब। अब आ जाता है कर्व सरफेस एरिया, इसे हम लेटरल सरफेस एरिया भी बोलते हैं, जिसका फॉर्मूला होता है four A square, total surface area होता है सिक्स ए स्क्वायर, ठीक है। Cuboid length into breadth into height, इसका कर्व सरफेस एरिया या लेटरल सरफेस एरिया होगा two bracket B H plus L H, इसको आप और कुछ छोटे में भी लिख सकते हो, two H L plus B, ठीक है, ये भी फॉर्मूला हो सकता है। और टोटल सरफेस एरिया होगा two L plus L B plus B H plus L H. इसकी डिटेल वीडियो का लिंक मैं ऊपर शेयर कर दूंगी, आप जाके वहां देख सकते हैं, जहां पे ये फॉर्मूले मैंने पूरी तरीके से कैसे डराइव होंगे वो भी आपको समझा रखा है वीडियो में, वीडियो के थ्रू, तो आप जाके वो वीडियो देख सकते हैं। सिलेंडर, सिलेंडर का वॉल्यूम होगा pi R square H, R इधर रेडियस है, एच मतलब हाइट, आपका इसका कर्व सरफेस एरिया या लेटरल सरफेस एरिया आपका होता है two pi R H. Total surface area होता है इसका टू पाई आर ब्रैकेट में आर प्लस एच, और हम इसे क्या लिख सकते हैं two pi R H and two pi R square, ये भी आप इसको लिख सकते हो, ठीक है। फॉर्मूले लर्न करना कंपलसरी है, अगर आप फॉर्मूलेज आपको जरा भी ध्यान नहीं रहेंगे तो आप क्वेश्चन इजी से इजी क्वेश्चन भी नहीं कर पाएंगे, वो आपका रॉन्ग हो जाएगा एंड you can, uh, मतलब आपको कम मार्क्स मिलने के पूरे पूरे चांसेस हैं अगर आप फॉर्मूले लिस्ट नहीं लर्न करते हैं। तो ये फॉर्मूले तो ज़रूर अच्छे से मगअप कर लीजिए। कोन, कोन होता है, कोन कुछ इस टाइप की शेप होती है इसकी, जैसे कि हम होता है ना, अ, कोन वाली आइसक्रीम खाते हैं तो कोन होता है नीचे, या कैप्स होती हैं, कैप्स कोन शेप में होती हैं, या आपकी मेहंदी की कीप होती है वो भी कोन शेप में होती है। तो इसका जो फॉर्मूला होता है वॉल्यूम होता है one by three pi R square H, curve surface area और lateral surface area pi R L, और total surface area pi R L plus pi R square, ये आपका फॉर्मूला होता है। यहाँ पे पाई की वैल्यू या यहाँ पे नहीं, पाई की वैल्यू होती है ट्वेंटी टू अपॉन में सेवन। विद दिस हमने फॉर्मूलेज जो इंपॉर्टेंट फॉर्मूलेज हैं वो मैंने आपको इस वीडियो में समझा दिए हैं। I hope ये वीडियो आप लोगों के लिए बेनिफिशियल रहे, और अगर समझ आए और पसंद आए तो hit the like button, channel को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। फैमिली फ्रेंड्स एंड अपने कलीग्स के साथ ज़रूर शेयर करें वीडियो को। And take care, bye bye. मिलते हैं एक और वीडियो में, टिल then bye bye.